तो आज के वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, The Refugees chapter के एक्सरसाइज को, ठीक है। कृति ने मुझसे कमेंट करके कहा था कि सर आप एक्सरसाइज को भी डाल दिया करो, ठीक है। तो मेरे ख्याल से कृति ने सही कहा था कि एक्सरसाइज को भी हमें कर लेना चाहिए। लेकिन हाँ, एक्सरसाइज में हम लोग क्वेश्चन आंसर नहीं करेंगे। क्यों? उसके पीछे एक रीज़न है कि देखिए, क्वेश्चन आंसर हम करा दें, लेकिन जो स्टूडेंट्स होगा या जो बच्चा है, जो आपका बच्चा होगा, उससे क्वेश्चन आंसर उसके स्कूल के टीचर कराएंगे, ठीक है। और बच्चे को भी वही क्वेश्चन आंसर याद करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि एग्ज़ाम्स में जब क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जब क्वेश्चन आएगा तो बच्चों को वही आंसर लिखना पड़ेगा जो उनके टीचर ने उनको कॉपी में जो स्कूल में कराया है, ठीक है। तभी जाके उनको मार्क्स मिलेगा। और अगर हम क्वेश्चन कराते हैं और टीचर्स भी कराते हैं तो बच्चा क्या होगा, कंफ्यूज हो जा कंफ्यूज हो जाएगा कि किसका आंसर याद करें, मेरा वाला या फिर जो उनके स्कूल में कराया गया वो वाला। तो इससे क्या होगा, उसका माइंड डाइवर्ट होगा। तो उसके बच्चे को कंफ्यूज मत करिए, उसका माइंड डाइवर्ट मत करिए। जो क्वेश्चन आंसर होगा वो आप स्कूल के टीचर को कहिए कराने के लिए, और वो वैसे कहीं भी आप नहीं भी कहेंगे तो भी वो कराएंगे। और बच्चों को वही आंसर याद करने दीजिए जो उनके स्कूल्स में कराया जाएगा। और आपने कहा था, कृति ने कहा था सर एक्सरसाइज के लिए, तो हाँ एक्सरसाइज हम लोग करते हैं, एक्सरसाइज हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। तो चलिए एक्सरसाइज को हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, the messenger came with an important message, the matter was urgent because. जो मैसेंजर था वो एक इम्पॉर्टेंट मैसेज के साथ आया था। The matter was urgent, और जो मैटर मतलब जो बात था, जो मैसेज था वो बहुत ही अर्जेंट था, बहुत ही ज़रूरी था। Because क्योंकि ऑप्शन ए क्या कह रहा है, the country was about to be attack by a group of foreigners, क्योंकि जो कंट्री था वो ग्रुप ऑफ फॉरेनर द्वारा अटैक होने वाला था। क्या ये लिखा था उस मैसेज में? नहीं, ये नहीं लिखा था। तो ये ऑप्शन ए क्या है, गलत है। ऑप्शन बी क्या कह रहा है, a group of foreigners were seeking permission to enter the country. जो ग्रुप ऑफ फॉरेनर्स थे वो क्या आदेश का इंतज़ार कर रहे थे ताकि वो कंट्री में एंटर कर सके। तो हाँ, ऑप्शन बी क्या है, सही है कि वो आदेश का क्या कर रहे थे, जादव राणा के आदेश का इंतज़ार कर रहे थे ताकि जादव राणा परमिशन दे, आदेश दे, तो वो उनके कंट्री में एंटर कर सकें, ठीक। ऑप्शन सी क्या कह रहे हैं, a group of foreigners were waiting outside the palace to see Jadav Rana. जो ग्रुप ऑफ फॉरेनर्स थे वो जादव राणा के पैलेस के बाहर वेट कर रहे थे जादव राणा को देखने के लिए। तो नहीं, ये ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, गलत। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, is the right answer. The messenger came with an important message because, sorry, message, the matter was urgent because a group of foreigners were seeking permission to enter the country. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, question number two, Achal Rana did not allow the foreigners to land without Jadav Rana permission. जो आंचल राणा थे वो फॉरेनर्स को अलाउ नहीं कर रहे थे बिना जादव राणा के परमिशन के, वो फॉरेनर्स को कंट्री में एंटर करने से अलाउ नहीं कर रहे थे। तो क्या ये बात सही है? तो हाँ, ये बात सही है, उन्होंने उनको रोक कर रखा था, उन्होंने अलाउ नहीं किया था। तो क्या हो जाएगा आंसर? ट्रू। क्वेश्चन फोर क्या कह रहे हैं, how many of these statements are true about the group of foreigners. अच्छा, ये सारे स्टेटमेंट्स दे रखा है A B C D E, और ये इन सारे स्टेटमेंट्स में आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट, ये कितने सारे स्टेटमेंट जो ग्रुप ऑफ फॉरेनर के लिए सही हैं। ठीक है, चलिए स्टेटमेंट ए देखते हैं पहले। They came to Gujarat to attack Jadav Rana country. वो गुजरात आए थे ताकि वो जादव राणा के कंट्री को अटैक कर सकें। क्या ये सही है उस ग्रुप ऑफ फॉरेनर्स के लिए? नहीं, ये सही नहीं है, ये गलत है, ये स्टेटमेंट गलत है। They were on a world tour. क्या वो दुनिया घूमने निकले थे, वर्ल्ड टूर पे निकले थे, दुनिया घूमने निकले थे? नहीं, वो वर्ल्ड टूर पर भी नहीं थे। ठीक है। They came because it was unsafe to live in their own country. वो यहाँ पर आए थे, जादव राणा के कंट्री में आए थे क्योंकि उनके अपने खुद के कंट्री में रहना सेफ नहीं था। क्या ये बात सही है? हाँ, ये बात सही है, उनके अपनी कंट्री में रहना खुद के लिए सेफ नहीं था। क्यों? क्योंकि उनका जो नया रूलर था वो जो दूसरे रिलीजन के लोग थे उनको जान से मार रहा था। ठीक है। ऑप्शन डी क्या कह रहा है statement, they had they had a new ruler who belong to a different religion. उनका एक नया रूलर था जो कि दूसरे धर्म, दूसरे रिलीजन को बिलोंग करता था। क्या ये बात सही है? हाँ, ये बात सही है, ये स्टेटमेंट भी सही है, उनका नया रूलर दूसरे धर्म को बिलोंग करता था। ठीक है। They had visited many other places to ask for shelter before coming to Jadav Rana land. वो जादव राणा के लैंड मतलब जादव राणा के कंट्री में आने से पहले क्या वो दूसरे दूसरे जगह पे भी जाकर शेल्टर के लिए पूछे थे, वहाँ पे भी आस्क किए थे, पूछे थे? तो हाँ, ये बात सही है, वो गुजरात आने से पहले और भी बहुत सारी जगह पर जाकर शेल्टर के लिए जगह ढूंढ रहे थे। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। ठीक है, अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। ठीक है, Jadav Rana knew that the strangers were from a different country and a different religion, yet he decided to welcome them to his kingdom. Which of these qualities did Jadav Rana possess? ठीक है, जादव राणा को पता था कि वो दूसरे देश से हैं और उनका जो धर्म है, जो रिलीजन है वो भी दूसरा है, उसके बावजूद येट फिर भी, येट मतलब फिर भी उन्होंने जो फॉरेनर्स थे उनको अपने किंगडम में welcome किया, मतलब अपने राज्य में आने का मतलब परमिशन दे दिया। इससे जादव राणा की किस क्वालिटी का आपको पता चलता है? क्या वो ब्रॉड माइंडनेस थे, ऑप्शन बी, क्या वो काइंडनेस थे? Option C, tolerance towards other religion, मतलब वो दूसरे धर्म को भी उतने ही रेस्पेक्ट देते थे जितना वो अपने धर्म को देते थे। ऑप्शन डी, सिंपैथी, वो बहुत ही सिंपैथी जताते थे दूसरों के लिए, दयावान थे। ऑप्शन ई, हेल्पफुलनेस, वो दूसरों की मदद भी करते थे। ये option F, A to E, मतलब ये सारी क्वालिटी उनके अंदर थी। तो right option is F, right option क्या हो जाएगा? एफ हो जाएगा। ये सारे क्वालिटी जो ए टू ई है वो सारे क्वालिटी उस जाधव राणा में था, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम लोग यहाँ पे next exercise, fill fill in the blanks in this passage by choosing the right words from the bracket, ठीक है। अच्छा, फिल इन the blanks है और ब्रैकेट में जो वर्ड्स दिए हैं उनको चूज़ करके आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक। चलिए ये क्या है, पहली बात तो ये है वाई, ठीक है, और ये है बी, ठीक। चलिए, your heart is an amazing pumping system, it dash its work, तो क्या हो जाएगा? It begins या बिगन, तो right option is begins, it begins. क्यों? क्योंकि इट क्या है? सिंगुलर, जो सब्जेक्ट है वो क्या है? सिंगुलर है, तो वर्ब भी क्या होगा? सिंगुलर होगा, ठीक है। जब सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर होता है तो वर्ब भी सिंगुलर होता है, जैसे ही, she, it या नेम, ठीक है। जब कभी भी एक लोग का नाम, वो भी, ये सब क्या होते हैं? ये सिंगुलर सब्जेक्ट होते हैं। ये क्या होते हैं? सिंगुलर सब्जेक्ट होते हैं। इनके साथ जो वर्ब लगता है वो भी क्या लगता है? सिंगुलर लगता है। वो भी वर्ब क्या लगता है? सिंगुलर लगता है। अच्छा, ये टेंस का पार्ट है। जब हम लोग टेंस पढ़ेंगे कभी तो उसमें हम आप लोग को और अच्छी तरीके से बताएंगे, पर फिलहाल के लिए इतना जानिए कि ही, she, it और नेम, एक लोग का नाम, ये क्या होता है? सिंगुलर सब्जेक्ट होता है। इनके साथ वर्ब सिंगुलर लगता है और वर्ब को सिंगुलर बनाना के, बनाने के लिए हम लोग एस या ई एस को वर्ब में ऐड करते हैं, ठीक है। जैसे ईट का ईट्स, वॉक का वॉक्स, टॉक का टॉक्स, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे बिगन्स, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? It begins its work when you were 25 days old in your mother's womb. It dash beating until the end of your life. तो क्या हो जाएगा? It continue या it will continue, तो हो जाएगा it will continue. Future की बात करें ना, अभी से लेके आने वाले समय तक वो बीट करता रहेगा, पंप करता रहेगा, बीट करता रहेगा जब तक आपका लाइफ है तब तक। तो it will continue. Future के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं? विल। तो क्या हो जाएगा? It will continue beating until the end of your life. Usually without dash repair, ठीक है।
यूजुअली विदाउट क्या हो जाएगा, एनी या सम। अच्छा, एनी किसके लिए यूज़ करते हैं हम लोग, नेगेटिव के लिए यूज़ करते हैं, और सम पॉजिटिव वर्ड्स के लिए, पॉजिटिव सेंटेंस में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, बिना किसी रिपेयर के, बिना किसी, बिना किसी, बिना क्या है, एक नेगेटिव सेंस, मतलब नेगेटिव दिखा रहा है, नेगेटिव सेंस में नहीं है, एक नेगेटिव फॉर्म दिखा रहा है सेंटेंस का। तो हम लोग क्या करेंगे, नेगेटिव फॉर्म सेंटेंस के हम लोग साथ नेगेटिव वर्ड यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे लिखा है ना ये विदाउट, विदाउट एक नेगेटिव दिखा रहा है, ठीक है, एक मिनट। तो विदाउट के साथ क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या आएगा वर्ड एनी, तो यूजुअली विदाउट एनी रिपेयर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एनी सही ऑप्शन होगा, सम नहीं। Every day your life, sorry, every day it, every day it dash about 4300 litre of blood, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, एवरी डे it pumps या पम्प्ड, हर दिन ये क्या करता है, पंप्स करता है, पम्प्ड करता है। अच्छा, ई डी पास्ट टेंस के लिए होता है, ठीक है। तो क्या वो हर दिन पंप करता था या हर दिन पंप करता है, तो वो क्या होगा, हर दिन पंप करता है, तो क्या हो जाएगा, पंप्स हो जाएगा। Pumps is the right answer. और पंप्स होगा एस वाला, क्यों, क्योंकि यहाँ पे इट क्या है, सिंगुलर है, सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर, तो क्या हो जाएगा, it pumps about four thousand forty three thousand litre of blood, enough to completely fill over 150 baths. When you were a newborn baby, your heart beat dash than it is beating now. तो यहाँ पे ऑप्शन क्या है, फास्टर या फास्टेस्ट, ठीक है। देखिए पहली बात तो फास्टेस्ट ई एस टी लगा है, ये क्या है, एक सुपरलेटिव डिग्री है। सुपरलेटिव मतलब क्या, जो हमारा हार्ट बीट है वो सबसे ज़्यादा तेज़ भाग रहा है, दुनिया में सबसे ज़्यादा तेज़ भाग रहा है, नहीं, तो फास्टेस्ट तो नहीं होगा, ठीक है। वो क्या होगा, फास्टर होगा। अब फास्टर कैसे होगा, देखिए पहली बात तो अगर फास्टेस्ट होता भी तो यहाँ पे क्या लिखा होता, यहाँ पे लिखा होता द। क्यों, क्योंकि सुपरलेटिव डिग्री से पहले आर्टिकल the का यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पे द नहीं लिखा है, तो फास्टेस्ट तो होगा नहीं, फास्टर होगा। क्यों, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है, then, और then एक होता है T H E N then, एक होता है T H A N then, ठीक है। ई एन वाला हम लोग कब यूज़ करते हैं, ई एन जब हम लोग कहते हैं फिर, ठीक, जैसा कि हम लोग कहते हैं कि I do my homework then I will play, मतलब पहले मैं अपना होमवर्क करूँगा फिर मैं खेलूँगा, ठीक है। तो I do my homework then I will play, तो ये जो फिर है, फिर वर्ड, उसको ही क्या कहते हैं, then कहते हैं English में, ठीक है। तो then का मतलब क्या होता है, फिर, ठीक है। I do my homework then I will play, मैं अपना होमवर्क करूँगा फिर मैं खेलूँगा, तो फिर जो वर्ड है उसको English में हम लोग कहते हैं then. तो then का मतलब क्या होता है, फिर। ये जो टी एच ई एन वाला then होता है, इसका मतलब होता है फिर।
अब आते हैं T H A N. T H A N हम लोग ये then तब यूज़ करते हैं जब हम लोग किसी दो लोग, दो लोग के कंपैरिजन की बात करते हैं, तब हम लोग क्या कहते हैं, टी एच ए एन का यूज़ करते हैं। तो टी एच ए एन का भी यूज़ करते हैं जब कंपैरिजन की बात करते हैं, और टी एच ई एन का भी यूज़ करते हैं जब हम लोग फिर की बात करते हैं, फिर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, देखिए, तो यहाँ पे then लिखा है, then मतलब दो लोग का कंपैरिजन हो रहा है। अच्छा, वो दो कौन सी चीज़ है जिसको यहाँ पे कंपेयर किया जा रहा है, तो वो है एक न्यू बॉर्न और दूसरा है नाउ। मतलब जब आप न्यू बॉर्न थे, एक टाइम टी वन है, टी वन क्या दिखा रहा है, जब आप न्यू बॉर्न थे, अब एक टाइम टी टू दिखा रहा है जो आप नाउ हैं, ठीक है। मतलब दो टर्म समय के बीच में क्या कर रहा है, कंपैरिजन कर रहा है कि आपका हार्ट बीट जब आप न्यू बॉर्न थे, अब क्या हो रहा है, वो अब कम फास्टर हो गया है। तो दो टाइम के, दो टाइम को कंपेयर कर रहा है, तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे यहाँ पे, then use करेंगे, टी एच ए एन। तो कंपेयर के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, कंपेरेटिव डिग्री ई आर का यूज़ करते हैं जब दो लोग के कंपेरिजन की बात करते हैं, तो क्या हो जाएगा, फास्टर, ठीक है। तो when you were new born baby your heart beat faster than it is beating now, ठीक है। It is really quite small for all the work it does. In an adult it is dash as a clenched fist. तो क्या हो जाएगा, डैश बिग, ठीक है। जब कभी भी आपका ऐसा वर्ड लिखा होगा एस डैश एस, तो हम लोग यहाँ पे जो वर्ब यूज़ करते हैं, यहाँ पे जो वर्ड यूज़ करते हैं वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग एडजेक्टिव जो यूज़ करते हैं सॉरी, वो कैसा हो जाएगा, सिंगुलर, सिंपल वाला हो जाएगा, ठीक है। जैसे as tall as, as big as, as large as, तो यहाँ पे जो होगा वो फर्स्ट डिग्री यूज़ करेंगे, ठीक है। As big as, as large as, as short as. कभी भी हम लोग ऐसे नहीं बोलेंगे as larger as, as bigger as, as taller as, नहीं, हमेशा सिंपल वर्ड यूज़ करते हैं, ठीक है, एज में। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा as big, as big as a clenched fist, fist, ठीक है। In your heart there dash two pumps, in your heart there is, there is, sorry there is नहीं, there are, ठीक है, there are, there are होगा क्योंकि यहाँ पे क्या है हम लोग, सॉरी सॉरी there are होगा क्योंकि यहाँ पे हम लोग क्या करें, टू पंप्स की बात कर रहे हैं, two pump side by side, तो there are, ठीक है, आर क्योंकि यहाँ पे प्लूरल के अबाउट बात कर रहे हैं, पंप्स है प्लूरल है, तो जो हेल्पिंग वर्ब होगा वो भी प्लूरल होगा, ठीक है। One sends blood to your lungs to dash up oxygen, तो क्या हो जाएगा, टू पिक या पिक्स, अच्छा, पहली बात तो यहाँ पे क्या लिखा, वन, सब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर है, तो जो वर्ब होगा वो भी क्या होगा, सिंगुलर होगा, तो ये क्या होगा, पिक्स होगा। लेकिन नहीं, पिक्स नहीं होगा, ये क्या हो जाएगा, गलत। क्या होगा, pick, to pick up oxygen. क्यों? क्योंकि देखिए सब्जेक्ट सिंगुलर है, जो हमने यहाँ पे क्या बताया कि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। लेकिन जब यहाँ पे टू लग जाता है तो उस टू के साथ जो वर्ब होता है वो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं, उसके साथ फिर हम लोग एस या ई एस वाला वर्ब यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। जैसे हम, मैंने यहाँ पे कुछ एग्जांपल भी लिखा है, जैसे I can not afford to eat out tonight, ठीक है। तो टू के साथ क्या लगा है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ईट लगा है, ना कि ईट्स या फिर ईटिंग या एट, ईटन या एट, ऐसा कुछ नहीं लगा है। टू के साथ क्या लगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ईट, ठीक है। They plan to go on a road trip, उन्होंने रोड ट्रिप पर जाने का प्लान किया, तो टू के साथ क्या है, गो, गो क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, तो टू के साथ हमेशा क्या लगता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है। इससे कोई मतलब नहीं सब्जेक्ट सिंगुलर है कि प्लूरल है, ठीक है। तो यहाँ पे ये मत ध्यान दीजिएगा कि अरे वन है तो वन के साथ पिक्स होना चाहिए क्योंकि सब्जेक्ट एक है तो वो सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर, नहीं, वो तो सही है, सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए, ये तो फिक्स है, ये सही चीज़ है। लेकिन यहाँ पे टू आ गया तो टू के साथ हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है, ठीक है। जैसे टू ईट, टू गो, उसी तरह टू पिक लगेगा, ठीक है, ना कि पिक्स होगा, तो टू पिक होगा। इसको हम लोग इन्फिनेटिव वर्ब कहते हैं। टू प्लस we one को, टू प्लस we one को हम लोग इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव वर्ब कहते हैं, ठीक है। चलिए, ये सब आप लोग को ग्रामर में क्लियर होगा, ये सारी चीज़ें आपको ग्रामर में क्लियर होगा, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना ज़्यादा। The other sends blood with oxygen round the rest of your body. Your heart is dash on the left, तो your heart is no या not, answer क्या हो जाएगा, not. Your heart is not on the left, ठीक है। अच्छा, नॉट क्यों होगा, क्योंकि इसके बाद, इस क्या है, हेल्पिंग वर्ब है, और हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट आता है, नो नहीं आता है, ठीक है। जैसे कि Ram is eating a mango, Ram आम खा रहा है, ठीक है। राम is not, देखिए इसके बाद क्या है, नॉट, मतलब जो नॉट है वो हेल्पिंग वर्ब के साथ ही आता है। ये helping verb is, am, are, was, were, ये सब क्या है, ये सब हेल्पिंग वर्ब है, और नॉट हमेशा हेल्पिंग वर्ब के साथ लगता है। तो यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब क्या है, इज़ है, तो इसके साथ क्या लगेगा, नॉट लगेगा, नो नहीं लगेगा, ठीक है। तो your heart is not on the left as most people think, it is dash the middle of your chest, ठीक है, it is क्या it is on the या in the, it is in the middle of your chest, ठीक है। तो यहाँ पे इन हो जाएगा ऑप्शन, ठीक। तो ये था आपका पूरा एक्सरसाइज chapter The Refugees का, एंड I hope आपको ये पूरा समझ में भी आया होगा। चलिए फिर इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। बहुत जल्दी हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे। Till then keep smiling, keep studying, see you guys soon.